हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मिशन बुनियाद की मैथ्स की वर्कशीट जो कि डे 19 एंड 20 की है एंड क्लास है 3 टू 8। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, नीचे दी गई संख्याओं को पूछे गए क्रम के अनुसार लिखें। तो देखिए, यहाँ पे हमें कुछ संख्याएं दे रखी हैं, इनको सबसे पहले हमें बढ़ते क्रम में लगाना है और उसके बाद इन्हीं संख्याओं को हमें घटते क्रम में लगाना है। तो सबसे पहले अरेंज करना है बढ़ते क्रम में। बढ़ते क्रम का मतलब होता है कि सबसे छोटी वाली संख्या पहले आएगी और उसके बाद थोड़ी बड़ी, फिर थोड़ी बड़ी, और इस तरीके से करते हुए हम सबसे बड़ी संख्या को सबसे बाद में लिखेंगे। ठीक है, तो अगर इन संख्याओं की बात करें तो इनमें सबसे छोटी संख्या है संख्या एक। एक को हटाने के बाद जो सबसे छोटी संख्या बची है वो है सात। फिर हम सात को हटा देते हैं। इसके बाद जो सबसे छोटी संख्या है वो है बारह। इसको हटाने के बाद छोटी संख्या बचेगी तेरह। इसके बाद जो संख्या आएगी वो है, तो वो है ट्वेंटी सिक्स, और सबसे बड़ी जो संख्या है यहाँ पे वो है फोर्टी नाइन। तो इस तरीके से इन संख्याओं को हमने लगाया है बढ़ते क्रम में। अब क्या करते हैं कि इन्हीं संख्याओं को हम घटते क्रम में लगाएंगे। इसका मतलब है सबसे बड़ी संख्या लिखेंगे हम सबसे पहले, जैसे कि फोर्टी नाइन। फोर्टी नाइन से थोड़ी छोटी संख्या है ट्वेंटी सिक्स, उससे थोड़ी छोटी है तेरह, उसके बाद थोड़ी छोटी बारह, उसके बाद सात और लास्ट में आ जाएगा एक। अब हम देखते हैं इसका खा पार्ट, जिसमें हमें दे रखी हैं संख्याएं चौबीस, इक्यासी, अट्ठाईस, forty five, twenty five and forty eight. अगर इनको हमें अरेंज करना है सबसे पहले बढ़ते क्रम में, तो हम शुरुआत करेंगे सबसे छोटी संख्या से। तो इनमें जो सबसे छोटी संख्या है वो है चौबीस, इससे थोड़ी बड़ी संख्या है पच्चीस, तो चौबीस और पच्चीस दोनों को हटाते हैं। उसके बाद जो इससे थोड़ी बड़ी संख्या है वो है आ, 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 ये ट्वेंटी एट, तो लिखेंगे ट्वेंटी एट। उसके बाद है फोर्टी फाइव, उसके बाद आ जाएगा फोर्टी एट और सबसे लास्ट में आ जाएगा बच्चों एटी वन यानी कि इक्यासी। ठीक है, अब इन्हीं संख्याओं को हमें लगाना है घटते क्रम में। तो घटते क्रम में सबसे पहले हम लिखते हैं बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ी संख्या है एटी वन, उससे छोटी संख्या है फोर्टी एट, उससे थोड़ी छोटी संख्या है फोर्टी फाइव, उससे और छोटी संख्या है ट्वेंटी एट, और थोड़ी छोटी संख्या है ट्वेंटी फाइव और सबसे छोटी संख्या है ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन को।
अब इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। इसमें हमें कहा हुआ है कि गोल घेरे की संख्या के ठीक पहले, बाद या बीच की संख्या लिखें। तो देखो यहाँ पे हमें दे रखा है बीच की संख्या, यहाँ पे हमें लिखनी है पहले वाली संख्या और यहाँ लिखना है बाद वाली संख्या, ठीक है। तो अब देखो सात के पहले क्या आता है बच्चों, छः आता है, तो इसमें हम लिखेंगे छः, और सात के बाद आता है आठ, तो इस वाले घेरे में हम लिखेंगे आठ, ठीक है। यहाँ पे आप लिखेंगे आठ। अगले में हमें दे रखा है पंद्रह, तो पंद्रह के पहले आता है चौदह और पंद्रह के बाद आता है सोलह। यहाँ पे हमें संख्या दस दे रखी है, तो इसके पहले हम लिखेंगे नौ और नौ के पहले यहाँ पे आता है आठ। यहाँ पे है पच्चीस, यहाँ पे ब्लैंक है और यहाँ पे है सत्ताईस, तो पच्चीस के बाद जो संख्या आती है वो है छब्बीस, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू सॉल्व हो गया। चलो आगे देखते हैं। तीसरे प्रश्न में हमें कह रखा है कि चिन्हों को समझते हुए हल करें। तो यहाँ पे हमें चार प्रश्न दे रखे हैं और हमें देखना है कि किस प्रश्न में कौन सा चिन्ह दे रखा है और उसी को देखते हुए हमें इन प्रश्नों को हल करना है। तो यहाँ पर देखिए आप, हमें दे रखा है जमा का निशान, क्योंकि ये जो निशान है ये होता है जमा का। तो हम यहाँ पे इन दोनों संख्याओं को जोड़ेंगे, छः और पाँच, अगर हम दोनों को जोड़ते हैं तो आ जाएगा ग्यारह। तो ग्यारह में जो पहली वाली संख्या है उसको हम यहाँ पे लिखेंगे और दूसरी यानी दहाई वाली संख्या को हम ऊपर लेकर जाएंगे। और अब इन तीनों को जोड़ेंगे, एक और तीन को जोड़ेंगे तो आ जाएगा चार, और चार में इस एक को भी जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा पाँच, ठीक है। तो आंसर आ गया फिफ्टी वन। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी जमा का निशान है, तो आठ और नौ को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, सत्रह। तो सत्रह में जो पहली वाली संख्या यानी इकाई वाली संख्या है उसको नीचे लिखेंगे और दहाई वाली संख्या को हम ऊपर लिखेंगे। अब चार और एक जोड़ेंगे, आ, सॉरी दो और एक जोड़ेंगे आ जाएगा तीन, और उसमें इस एक को भी जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा चार। कितना आंसर आ गया, फोर्टी सेवन। अब अगर इन दोनों संख्याओं को आप देखें, चिन्हों को देखें, तो ये वाला निशान घटा का निशान होता है, यानी पहली संख्या में से दूसरी संख्या को हमें घटा देना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए शुरू करते हैं हम राइट हैंड की साइड से। यहाँ पे है चार और इधर है पाँच, तो चार में से पाँच को हम घटा तो सकते नहीं हैं, तो क्या करेंगे, कैरी लेंगे यानी हासिल लेंगे। हासिल लेंगे तो ये आ जाएगा चौदह, और चौदह में से जब पाँच को घटाएंगे तो उत्तर आ जाएगा नौ, और ये बचेगा अब तीन, और तीन में से अगर तीन को घटाते हैं तो उत्तर आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है। अब अगला वाला सॉल्व करते हैं। आठ में से नौ को हम नहीं घटा सकते हैं, तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम कैरी लेंगे। कैरी लेंगे यानी हासिल लेंगे तो ये आ जाएगा अठारह। अठारह में से अगर आप नौ को घटाते हैं तो उत्तर आ जाएगा नौ।
और ये जो चार है ये बचेगा अब तीन, क्योंकि एक हासिल जा चुका था। तीन में से अगर आप दो घटाते हैं तो उत्तर आ जाएगा एक। तो आंसर कितना आ गया बच्चों? उन्नीस। ठीक है, अब चौथे प्रश्न में हमें कह रखा है कि चिन्हों को समझते हुए हल करें। तो यहाँ पे देखिए इन दोनों ही प्रश्नों में ऐसा निशान बना है जो कि है गुणा का, और ये जो निशान है ये है भाग का। तो पहले दो संख्याओं को हमें क्या करना है? गुणा करना है। यानी कि पहला प्रश्न है नौ गुणा आठ, यानी या तो आप आठ का पहाड़ा नौ बार पढ़ें या फिर नौ का पहाड़ा आप आठ बार पढ़ें। ठीक है, तो आंसर आ जाएगा कितना? सेवेंटी टू। नौ को अगर आप आठ से गुणा करेंगे आंसर आ जाएगा सेवेंटी टू। अगले वाले क्वेश्चन में या तो आप सात को सात का पहाड़ा पाँच बार पढ़ें या फिर पाँच का पहाड़ा सात बार पढ़ें। ठीक है, तो सात को जब आप पाँच से गुणा करेंगे तो आंसर आ जाएगा थर्टी फाइव। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है कि हमें ट्वेंटी एट को भाग करना है चार को, चार से, यानी चार का पहाड़ा आप उतनी बार पढ़ेंगे जब तक कि ट्वेंटी एट ना आ जाए। ठीक है, तो चलिए चार का पहाड़ा शुरू करते हैं। चार एकम चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस, चार छिक चौबीस और चार सते होता है अट्ठाईस। यानी अगर आप चार को सात बार पढ़ते हैं चार का पहाड़ा, तब आंसर आता है ट्वेंटी एट। ठीक है, और ट्वेंटी एट में से ट्वेंटी एट घटाएंगे आंसर आ जाएगा ज़ीरो। अब अगला है हमें पाँच का पहाड़ा उतनी बार पढ़ना है जब तक कि फोर्टी फाइव ना आ जाए। तो चलिए पाँच का पहाड़ा शुरू करते हैं। पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच छः तीस, पाँच सते पैंतीस, पाँच अठे चालीस और पाँच निम, यानी पाँच को अगर हम नौ से गुणा करेंगे तो आंसर आ जाएगा फोर्टी फाइव यानी पैंतालीस। और पैंतालीस में से आप पैंतालीस घटाएंगे उत्तर आ जाएगा ज़ीरो। तो इस तरीके से चौथा प्रश्न भी हल हो गया। चलिए आगे देखते हैं। पांचवें प्रश्न में हमें कह रखा है कि मोहित ने तेईस रुपए का चावल, पच्चीस रुपए की चीनी और छत्तीस रुपए की दाल खरीदी, तो बताइए कि मोहित ने कितने रुपए खर्च किए। तो देखिए सबसे पहले तो उसने तेईस रुपए खर्च किए चावल लेने में, फिर पच्चीस रुपए खर्च किए चीनी लेने में, और फिर थर्टी सिक्स यानी छत्तीस रुपए खर्च किए हैं क्या लेने में बच्चों? दाल लेने में। अब इन तीनों को हम जोड़ देंगे, तीन और पाँच जोड़ेंगे तो आ जाएगा आठ। अब इस आठ में छः और जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा चौदह। तो चौदह का चार तो आ जाएगा नीचे की साइड और एक आएगा ऊपर की साइड। ठीक है, अब तीन जमा में दो आ जाएगा पाँच, पाँच जमा में दो आ जाएगा सात, और इस सात में एक जोड़ेंगे तो आंसर आ जाएगा आठ। ठीक है, पांचवें प्रश्न का आंसर आ गया एटी फोर। अब हम हल करेंगे छठा प्रश्न।
इसमें हमें कह रखा है कि एक बेंच पर चार बच्चे बैठ सकते हैं, तो ऐसे ही तीन बेंच पर कितने बच्चे बैठ सकते हैं? तो बच्चों अगर एक बेंच पर चार बच्चे बैठ पा रहे हैं तो तीन बेंच पर कितने बच्चे बैठेंगे? चार को हम तीन से गुणा कर देंगे, आंसर आ जाएगा बारह बच्चे। ठीक है, तो छठे प्रश्न का आंसर आ गया बारह बच्चे। अब हम हल करेंगे सातवां प्रश्न। इसमें हमें कह रखा है कि एक दुकानदार ने बीस रुपए का एक गिलास खरीद कर छत्तीस रुपए में बेच दिया, तो बताइए कि दुकानदार को कितने रुपए का फ़ायदा हुआ। तो देखो, दुकानदार ने गिलास को बेचा है छत्तीस रुपए में और उसने खरीदा था बीस रुपए में। तो अगर हम छत्तीस में से बीस को घटा देते हैं तो हमें पता चल जाएगा कि दुकानदार के पास एक्स्ट्रा पैसे कितने आए हैं, यानी फ़ायदा कितना हुआ है। अब देखो, छः में से अगर हम ज़ीरो को घटाते हैं तो आंसर छः ही आ जाएगा। ठीक है, और अगर तीन में से दो को घटाते हैं तो आंसर आ जाएगा बच्चों एक, यानी कि सोलह रुपए का फ़ायदा हुआ है इस दुकानदार को। ठीक है, सातवां प्रश्न सॉल्व। अब हम देखते हैं आठवां प्रश्न। इसमें हमें कह रखा है कि राजू साइकिल से तीन घंटे में अट्ठारह किलोमीटर चलता है, तो बताइए वह एक घंटे में कितने किलोमीटर चलेगा। तो बच्चों देखो, राजू कहीं जा रहा है और वहाँ पे वो पहुँचता है तीन घंटे में और जितनी दूरी तय करता है वो है अट्ठारह किलोमीटर। तो अगर वो तीन घंटे में अट्ठारह किलोमीटर चल पाता है तो एक घंटे में कितना चलेगा? तो हमें करना क्या है, अट्ठारह को तीन से भाग करना है। ठीक है, और तीन छः होता है अठारह, आंसर आ जाएगा ज़ीरो। इसका मतलब है, यानी आठवें प्रश्न का आंसर आ जाएगा, आप लिखेंगे छः किलोमीटर। ये उत्तर आ जाएगा आठवें प्रश्न का। ठीक है बच्चों, तो I hope आपको ये वर्कशीट बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। इन केस अगर आपका कोई डाउट है या कोई ऐसी चीज़ है जो आपको समझ नहीं आई है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.